नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Tiwari Academy में। कैसे हैं आप? मुझे उम्मीद है स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, बेहतरीन होंगे और जहां भी हैं कर रहे होंगे खूब सारे मज़े। आज हम बात करने वाले हैं कक्षा 8 के लिए गणित की पाठ्यपुस्तक के अंतर्गत आने वाले अध्याय 8 की, जिसका शीर्षक है बीजीय व्यंजक एवं सर्वसमिकाएँ। और इसमें हम बात करेंगे प्रश्नावली 8.3 की। तो चलिए शुरू करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं प्रश्न क्रमांक 1 की। लिखा है निम्नलिखित युग्मों में प्रत्येक के व्यंजकों का गुणन कीजिए। हमें गुणन करना है, चलिए करते हैं, देखते हैं सबसे पहले किस तरह से हमें इसे करना है। तो सबसे पहले पहले प्रश्न की हम यहाँ पर चर्चा करेंगे, पहले प्रश्न की बात करेंगे। पहला प्रश्न हमारे सामने जो है लिखा हुआ है फोर पी और क्यू धन आर. इसमें हमें इन दोनों पदों का आपस में गुणा करना है। तो देखिए अब मैं आपके सामने सीधे हल करता हूँ कैसे होगा। सबसे पहले तो आपको क्या करना है, फोर पी का गुणा क्यू के साथ करना है, फिर धन चिन्ह जो बीच में लगा है, फिर फोर पी का गुना आपको आर के साथ भी करना है, यानी पहले इस पद के साथ और फिर इस पद के साथ, है ना। ठीक है, तो अब कितना आएगा, फोर पी का गुणा जब क्यू से करेंगे तो आ जाएगा फोर पी क्यू, फिर धन का चिन्ह आ जाएगा, और फोर पी का गुणा आर से करेंगे तो आ जाएगा फोर पी आर। तो ये आपका उत्तर हो गया, है ना। बहुत सरल, वाकई बहुत आसान है। इसके बाद में अब हम दूसरे प्रश्न पर आते हैं। दूसरा प्रश्न जो है हमारे सामने दिया हुआ है, ए बी का गुणा हमें करना है ए ऋण बी से। तो इसी प्रकार से करेंगे, पहले ए बी का गुणा करेंगे ए से, फिर ऋण ए बी का गुणा हो जाएगा बी से। तो हल करेंगे तो उत्तर आ जाएगा जो हमें प्राप्त होगा क्या, ए बी का स्क्वायर, ए बी का स्क्वायर ऋण ए स्क्वायर बी, है ना। मैंने थोड़ा विपरीत लिख दिया था इस तरह से, ए स्क्वायर बी ऋण ए बी स्क्वायर, ये हमें प्राप्त होगा। तो ये आपका उत्तर हो गया। इसके बाद में अगला प्रश्न यानी तीसरे प्रश्न पर हम आते हैं। तीसरा प्रश्न क्या दिया है, लिखा है ए धन बी और सात ए की घात दो बी की घात दो। ठीक है, ऐसे ही गुणा होगा इसका भी जैसे अभी हमने किया। पहले ए धन बी का जो, अब ए धन बी यहाँ पे पहले दिया है तो ए का गुणा होगा पहले सात ए की घात दो बी की घात दो से, फिर धन बी का गुणा करेंगे सात ए की घात दो और बी की घात दो से, तो ये हो जाएगा हमारा सात ए की घात तीन बी की घात दो धन सात ए की घात दो बी की घात तीन। इस तरह से हमें ये उत्तर प्राप्त हो जाएगा। इसके बाद अब चौथे प्रश्न पर आते हैं। चौथा प्रश्न जो है वो क्या दिया है देखते हैं। दिया है ए की घात दो ऋण नौ का गुणा करना है चार ए से, ठीक है, अभी हो जाएगा। तो पहले ए की घात दो का गुणा चार ए से होगा, फिर ऋण नौ का गुणा चार ए से होगा, तो हमें प्राप्त होगा चार ए की घात तीन ऋण नौ चौक छत्तीस ए। तो ये हमारा जवाब हो जाएगा इस प्रश्न का उत्तर। इसके बाद में फिर हम पांचवें प्रश्न पर आते हैं। पांचवा प्रश्न हमारा लिखा है पी क्यू धन क्यू आर धन आर पी का गुणा करना है शून्य से। तो मैं आपको बताऊं, पहले आप पी क्यू का गुणा शून्य से करेंगे, धन क्यू आर का गुणा शून्य से करेंगे, धन आर पी का गुणा शून्य से करेंगे। और मैं आपको बता दूं कि जब इतने सब पदों का गुणा आप शून्य से करेंगे तो जो हल है इसका वो भी आएगा शून्य धन शून्य धन शून्य यानी शून्य। तो इस तरह से ये पहले प्रश्न के अंतर्गत जो पांच प्रश्न दिए थे वो हल हो जाएंगे। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट यहाँ पे ले सकते हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए बात करते हैं हमारे अगले प्रश्न की, जो कि है प्रश्न क्रमांक दो। प्रश्न क्रमांक दो हमें क्या दिया हुआ है, लिखा है सारणी को पूरा कीजिए। ठीक है, तो अभी पूरा कर देते हैं सारणी को। कैसे हल होगी ये सारणी, देखिए मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे लिखा है प्रथम व्यंजक, द्वितीय व्यंजक और उसका गुणनफल। हमें गुणा ही करना है अल्टीमेटली, है ना। तो ठीक है, कर देते हैं, आपके सामने गुणा करता हूँ, देखते हैं किस तरह से हल होगा ये। ठीक है, बहुत छोटी सारणी दी हुई है ये गुणनफल की, तो मैं यहाँ पे सीधे आपके सामने हल करता हूँ, पहले दूसरा तीसरा चौथा पांचवा करके, है ना। तो गुणनफल वाली जो सारणी है उसमें आप उत्तर को आसानी से भर दीजिएगा। तो सबसे पहले पहला वाला हल करता हूँ मैं आपके सामने। तो हमें ए का गुणा करना है बी धन सी धन डी से, है ना। तो उसको इस तरह से करेंगे कि ए का हमें गुणा करना है बी धन सी धन डी से। तो उसको इस तरह से करेंगे, पहले ए गुणा बी, फिर धन ए गुणा सी, फिर धन ए गुणा डी। अब हल करेंगे तो ये हो जाएगा ए बी धन ए सी धन ए डी। तो ये जो आया है आपके पास में, यही आपका उत्तर है पहले वाले का। इसको आप पहले वाले खाने में भर सकते हैं गुणनफल में। अब दूसरे पर आते हैं हम। दूसरा प्रश्न जो है हमारे पास में वो है x धन y ऋण पाँच का गुणा करना है आपको पाँच एक्स वाई से। तो उसको आप इस तरह से लिखिएगा कि पाँच एक्स वाई का गुणा करेंगे आप x धन y ऋण पाँच से। तो कैसे करेंगे आप, बहुत ही सरल है। आपको ये करना है, पहले पाँच एक्स वाई गुणा एक्स करना है, धन पाँच एक्स वाई गुणा वाई करना है, फिर ऋण पाँच एक्स वाई गुणा पाँच करना है। तो ये आपका हो जाएगा पाँच एक्स की घात दो वाई धन पाँच एक्स वाई की घात दो ऋण पच्चीस एक्स वाई।
और यकीन मानिए यही जो है आपका उत्तर है पूरा। इसको आप दूसरे खाने में भर सकते हैं, ठीक है। अब तीसरा वाला क्या है, p का गुणा करना है six p square minus seven p plus five से, ठीक है। तो मैं, आप चाहें तो इन दोनों का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, क्योंकि मैं इसी को मिटा के फिर यहाँ पे तीसरा करने वाला हूँ अभी। तो मैं मिटा देता हूँ अब। गणित को हमेशा स्टेप बाय स्टेप ही सॉल्व करना चाहिए और ये जो अध्याय है, अध्याय आठ, वैसे तो सभी गणित में हमें ध्यान रखना चाहिए, लेकिन इसमें आप विशेष रूप से जो है चिन्हों का ध्यान रखेंगे, गड़बड़ नहीं होनी चाहिए। तो तीसरा वाला जैसा कि मैंने आपको बताया था क्या दिया है, p का गुणा करना है आपको छः पी की घात दो ऋण सात पी धन पाँच के साथ में। तो ये कुछ इस तरह से हो जाएगा। P का गुणा सबसे पहले तो आप छः पी की घात दो से करेंगे, फिर ऋण p का गुणा आपको करना पड़ेगा सात पी से, धन p का गुणा फिर आप करेंगे पाँच से, तो आपको प्राप्त होगा छः पी की घात तीन ऋण सात पी की घात दो धन फाइव पी, और यही जो है आपका उत्तर है, ठीक है, ये आपका उत्तर है। अब चौथे वाले पे आते हैं। चौथा वाला क्या दिया है, इसमें आपको चार पी की घात दो क्यू की घात दो का गुणा करना है पी की घात दो ऋण क्यू की घात दो से। तो कैसे होगा, तो ये ऐसे होगा कि चार पी की घात दो क्यू की घात दो गुणा पी की घात दो ऋण चार पी की घात दो क्यू की घात दो ऋण क्यू की घात दो, इस तरह से ये हो जाएगा। तो आप यहाँ पे लिखिएगा, इसको कैसे लिखेंगे आप, लिखेंगे चार पी की घात चार क्यू की घात दो, है ना, ऋण चार पी की घात दो क्यू की घात चार, इस तरह से ये हो जाएगा। और ये आपका पूरा यहाँ पे हल हो गया, यही आपका उत्तर है, ठीक है, हो गया। अब हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं पांचवें वाले प्रश्न की कि वो कैसे हल होगा, ठीक है। तो मैं उसको भी यहीं नीचे कर देता हूँ, जगह है थोड़ी सी। तो हमें क्या करना है, ए वाला जो हिस्सा है, ए बी सी वाला, उसको पहले लिख देता हूँ मैं यहाँ पे, है ना। ए बी सी का गुणा करना पड़ेगा ए धन बी धन सी से। तो अब देखिए कैसे होगा। सबसे पहले तो ए बी सी गुणा ए हो जाएगा, फिर धन ए बी सी गुणा बी हो जाएगा, फिर धन ए बी सी गुणा सी हो जाएगा। तो क्या प्राप्त होगा, ए की घात दो बी सी धन ए बी की घात दो सी धन ए बी सी की घात दो, ये आपका जो है उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आप चाहें तो इन तीनों के जो हल मैंने किए यहाँ पे, तीसरे चौथे पाँचवें का, प्रश्न क्रमांक दो का, इसका आप स्क्रीनशॉट यहाँ पे ले सकते हैं। अब हम आगे बढ़ेंगे और आगे बढ़ते हुए बात करेंगे प्रश्न क्रमांक तीन की।
ये प्रश्न क्रमांक तीन हमारे सामने है, लिखा है गुणनफल ज्ञात कीजिए। ठीक है, अभी ज्ञात करते हैं। सबसे पहले पहला प्रश्न लिखता हूँ आपके सामने। लिखा हुआ है एक ही घात दो गुणा, फिर लिखा है दो एक ही घात बाईस, फिर गुणा लिखा है चार एक ही घात छब्बीस। ठीक है, अब देखिए इसको हम किस तरह से हल करेंगे, मैं आपके सामने हल करता हूँ। यहाँ पे क्या करते हैं हम कि ये जो दो और चार साथ में लिखा हुआ है इसको पहले अलग कर लेते हैं संख्या को। ठीक है, और इसका गुणा हो जाएगा एक ही घात दो गुणा एक ही घात बाईस गुणा एक ही घात छब्बीस से। क्या मैं सही कह रहा हूँ? तो अब क्या होगा आगे हल, देखिए दो का गुणा चार से करिए पहले तो आठ आ गया गुणा, अब एक ही घात, आधार समान है तो घातांक आपस में जुड़ जाएंगे, तो बाईस और दो कितना हो जाएगा चौबीस, चौबीस और छब्बीस कितना हो जाता है, हो जाता है पचास। तो यहाँ पे लिख दीजिए एक ही घात पचास। तो ये जो है आपका उत्तर हो गया। ठीक है, इस तरह से हम यहाँ पे इसे हल कर सकते हैं। अब बी वाले पे आते हैं। बी वाला क्या दिया हुआ है हमें, बी वाला दिया हुआ है, मैं लिखता हूँ आपके सामने, दो बटा तीन एक्स वाई गुणा करना है इसका आपको यहाँ पे किससे, ऋण नौ बटे दस एक्स की घात दो वाई की घात दो से। ठीक है, अब यहाँ पे भी आप एक काम कीजिए, क्या करेंगे आप, आप काम ये कीजिए कि संख्याओं को पहले लिख दीजिए, यानी आप लिखिए दो बटा तीन गुणा ऋण नौ बटे दस इस तरह से, और इसका गुणा आप कर दीजिए x गुणा x की घात दो गुणा y गुणा y की घात दो से, इस तरह से। ठीक है, कुछ भी नहीं किया हमने, संख्या को पहले लिख दिया है। तो अब हल करेंगे तो कैसे हल करेंगे, दो एकम दो, दो पंचे दस हो जाएगा, तीन एकम तीन, तीन त्रिका नौ, यानी ऋण तीन बटे पाँच बचेगा। तो ऋण तीन बटे पाँच, एक्स की घात कितनी हो जाएगी कुल मिला के तीन, क्योंकि आधार समान है तो घातांक आपस में जुड़ जाएंगे, और y की घात भी हो जाएगी तीन। तो ये आपका उत्तर हो गया बी वाले का। ठीक, अब थर्ड वाले पे आते हैं हम। थर्ड वाला है ना, ये बी नहीं है, दूसरा वाला था एक्चुअली, क्रमांक में थोड़ी गड़बड़ हो गई। थर्ड वाला हल करता हूँ मैं यहाँ पे नीचे थोड़ा।
दूसरे रंग से हल करते हैं ताकि आसानी हो जाए समझने में। तो थर्ड वाला प्रश्न जो है लिखा है ऋण दस बटा तीन पी क्यू की घात तीन। तो लिखता हूँ ऋण दस बटा तीन पी क्यू की घात तीन। फिर लिखा है गुणा कोष्टक में अगले लिखा है छः बटा पाँच पी की घात तीन क्यू, छः बटा पाँच पी की घात तीन क्यू। ठीक है, तो अब इसको हल करना है। तो इसको देखिए कैसे हल करेंगे आप, बहुत ही सरल है। सबसे पहले वही संख्याओं का गुणा करना है, ऋण दस बटे तीन गुणा छः बटे पाँच कर लीजिए और फिर एक दूसरे कोष्टक में लिखिएगा पी गुणा पी की घात तीन क्यू की घात तीन गुणा क्यू। तो अब इसको हल करेंगे तो कितना आ जाएगा, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, दो दूनी चार, ऋण चार बटे में एक है तो लिखने की आवश्यकता नहीं है। अब ये हो जाएगा p की घात चार क्यू की घात चार। इस तरह से ये हल हो गया है यहाँ पे, है ना। तो इसी तरह से हमें यहाँ पे इसे हल करना था। ये आपका उत्तर हो गया। अब हम चौथे वाले पर आते हैं। चौथा प्रश्न क्या दिया है, x गुणा x की घात दो गुणा x की घात तीन गुणा x की घात चार। बहुत ही सरल प्रश्न है। x गुणा x की घात दो गुणा x की घात तीन गुणा x की घात चार। आप जानते हैं आधार समान है तो घातांक आपस में जुड़ जाएंगे, तो ये हो जाएगा x की घात एक धन दो धन तीन धन चार, तो इसका जवाब आ जाएगा x की घात दस, है ना, चार तीन सात दो नौ और एक दस। ये आपका जवाब हो गया। इस तरह से हमें इसे हल करना है बच्चों। अब हम आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए बात करते हैं प्रश्न क्रमांक चार की। देखिए प्रश्न क्रमांक चार जो है वो हमें कुछ इस प्रकार दिया है कि ए वाला सबसे पहले तीन एक्स कोष्टक में फिर चार एक्स ऋण पाँच धन तीन को सरल कीजिए और x बराबर तीन है, x बराबर एक बटा दो है के लिए इसका मान ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो पहले x बराबर तीन रखेंगे, फिर x बराबर से एक बटे दो रखेंगे, लेकिन उसके लिए पहले हमें इस प्रश्न को हल करना पड़ेगा। जो गुणा है वो गुणा पहले कर लेते हैं। तो विधिवत करेंगे, देखिएगा आप स्टेप बाय स्टेप में कैसे करता हूँ इसको। सबसे पहले आपको करना है एक क्रमांक यहाँ पे लिख दीजिए आप। अब देखिए प्रश्न लिखा था तीन एक्स चार एक्स ऋण पाँच धन तीन। अब क्या करना है, गुणा कर दीजिए। सबसे पहले तो तीन एक्स का जो गुणा है वो हो जाएगा चार एक्स से, फिर ऋण तीन एक्स का गुणा हो जाएगा पाँच से, फिर इसके बाद में आप लिखेंगे धन तीन। अब गुणा कर देते हैं तो हो जाएगा चार तिया बारह एक्स की घात दो ऋण पाँच तिया पंद्रह एक्स धन तीन। ये हमारे पास में समीकरण प्राप्त हो गया हमें एक, ठीक है। अब क्या करना है, अब हमें मान रखना है। सबसे पहला वाला जो दिया है इसमें x बराबर तीन है ना, तो लिखते हैं x बराबर से तीन रखने पर, ठीक है। तो x बराबर तीन रखते हैं तो अब देखिए क्या हो जाएगा, जहाँ जहाँ x है वहाँ वहाँ पे तीन रख दीजिए। तो बारह x की घात दो है तो तीन की घात दो हो जाएगा, ऋण पंद्रह x है तो वहाँ पे तीन हो जाएगा, धन तीन। तो बारह गुणा नौ ऋण पंद्रह गुणा तीन करेंगे तो पैंतालीस धन तीन हो जाएगा। तो बारह नमा के एक सौ आठ हो गया ये, ऋण पैंतालीस धन तीन हो गया। अब आप इसको हल करेंगे तो ये आ जाएगा आपका छाछठ, ठीक। तो ये आपका उत्तर हो गया x बराबर से तीन रखने पर, ठीक। अब दूसरी स्थिति क्या थी, x बराबर से एक बटा दो रखना है, चलिए वो भी रख देते हैं। X बराबर से एक बटा दो रख के देखते हैं। तो लिखा था बारह एक्स की घात दो है ना, तो बारह एक्स की जगह एक बटा दो की घात तीन की घात दो था, सॉरी, है ना, ऋण पंद्रह का गुणा एक बटे दो से हो जाएगा, x है तो वहाँ पे, और धन तीन। अब हल करते हैं, तो अब हल करेंगे इसको तो एक की घात एक बटे दो की घात दो यानी बारह गुणा एक बटे चार हो जाएगा, ऋण ये पंद्रह बटे दो लिख दूँ मैं इसको, धन ये हो जाएगा तीन, ठीक है। तो अब बारह गुणा एक बटे चार यानी ये कुल मिला के ये हो जाएगा कितना। अब देखिए इसको अपने को हल करना है तो हल कैसे करेंगे, तीन बटे चार होगा ये, ऋण पंद्रह बटे दो होगा, है ना, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसको इस तरह से हल कर लेंगे। तो ये जो हमारा जवाब है वो आ जाएगा तीन बटे चार चार धन तीन ऋण पंद्रह बटे दो। अब इसको हल करते हैं तो ये आ जाएगा नौ, है ना, तो ये बचेगा छः छः, इसको ऐसा लिख देते हैं छः ऋण पंद्रह बटे दो। अब इसको हल करते हैं तो ये हो जाएगा आपका बारह ऋण पंद्रह बटे दो और आ जाएगा जवाब में ऋण तीन बटे दो। इस तरह से ये आपका हल हो जाएगा, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। आगे बढ़ते हुए बात करते हैं बी वाले प्रश्न की, ठीक है। बी वाला प्रश्न जो हमारे सामने दिया हुआ है वो कौन सा है, ये वाला है, है ना। ये एक दे दिया है हमें हल करने के लिए और उसको सरल करना है और फिर ए का मान और ये मान अलग अलग रखने हैं, एक है शून्य, एक और ऋण एक, ठीक है। तो पहले मैं इसको मिटा देता हूँ आपके सामने, है ना, ताकि हम यहाँ पे जो है इसको हल कर पाएँ अच्छे से। पहले वाला हमें मिटा देना पड़ेगा, क्वेश्चन स्पष्ट रूप से दिख जाएगा उससे। चलिए अब हल करते हैं इसको। कैसे हल करेंगे मैं आपके सामने लिखता हूँ। सबसे पहले बी वाला इसको हल कर रहे हैं हम। तो जो समीकरण लिखा है वो लिख देता हूँ मैं, ए ए की घात दो धन ए धन एक धन पाँच। तो इसको सबसे पहले गुणा करके हल करके सरल करके लिखता हूँ। तो ए की घात तीन धन ए की घात दो धन एक धन पाँच, ऐसा लिखा जाएगा ये, ठीक है। ए का गुणा एक से होगा तो ए आ जाएगा यहाँ पे, धन पाँच, स्पष्ट है। अब अब क्या करना है हमें, यहाँ पे हमें मान रखना है ना, ये समीकरण प्राप्त हो गया। तो सबसे पहले ए का मान कितना है, शून्य, तो लिखते हैं ए बराबर से शून्य रखने पर क्या होगा, ए बराबर से शून्य रखने पर मान रखें तो ए की घात तीन है तो शून्य की घात तीन धन शून्य की घात दो धन शून्य धन पाँच, यानी ये हो जाएगा पाँच। उत्तर आ गया, ठीक है। फिर क्या है, ए बराबर से एक रखना है, एक रखने पर तो एक की घात तीन धन की घात दो धन एक धन पाँच, तो एक की घात कितनी भी रहे जवाब में तो एक ही आएगा, तो तीन बार एक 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 जुड़ जाएगा तो हो जाएगा तीन धन पाँच यानी आठ, ये उसका उत्तर आ जाएगा। फिर तीसरी जगह पे हमें क्या रखना है, ए की घात, ए का मान क्या रखना है, ए की जगह पे ऋण एक। चलिए ठीक है, तो ये हो जाएगा कैसा, ऋण एक की घात तीन धन ऋण एक की घात दो धन ऋण एक धन पाँच। तो ऋण एक की घात तीन मतलब ऋण एक, ऋण एक की घात दो मतलब धन एक, और धन ऋण ऋण एक धन पाँच। तो ऋण एक से धन एक कट गया और पाँच में से एक घट जाएगा तो चार बचेगा। तो चार ये यहाँ पे उत्तर आ जाएगा। आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इस तरह से हमें दूसरा प्रश्न यहाँ पे हल करना था बी वाला चौथे का, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए बात करते हैं हमारे अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न जो है हमारा वो है प्रश्न क्रमांक पाँच। अब प्रश्न क्रमांक पाँच हमें दिया हुआ है। सबसे पहले पहला प्रश्न, ये हमें संख्या दे दी है, दो अलग अलग पद, और ये दे दिया है, इनको जोड़ना है, ठीक है। अभी जोड़ देते हैं, बहुत सरल है। लिखता हूँ यहाँ पे आपके सामने ए वाला। अब लिखेंगे पी, पी ऋण क्यू को जोड़ना था क्यू, क्यू ऋण आर के साथ। तो कैसे जोड़ेंगे देखिए मैं आपको बताता हूँ। नहीं, इसको जोड़ना है धन आर, आर एन पी, है ना, तीन पद दिए हैं, हमें तीनों को जोड़ना है, ठीक है। तो अभी जोड़ देते हैं। चलिए पहले पी को पी से जोड़ देंगे तो गुणा हो जाएगा, पहले पी का पी से अंदर तो हो जाएगा पी की घात दो, फिर ऋण पी क्यू धन क्यू की घात दो, फिर ऋण क्यू आर, फिर धन आर की घात दो ऋण पी आर, ये हो जाएगा। तो ये आपका उत्तर हो गया, ठीक है। अब बी वाले पे आते हैं। बी वाला क्या है, बी वाला है दो एक्स वाला ये पद और ये पद, इनको जोड़ना है। और फिर लिखा हुआ है क्या, घटाना भी है इसमें से, ठीक है। चलिए देखते हैं क्या प्रश्न है, क्या कहना चाह रहा है हमसे, है ना। सबसे पहले तो हम इसको यहाँ पे जोड़ देते हैं, जोड़ना है, है ना, में से इसको जोड़िए, ठीक है। ये को घटाइए, हटा दीजिए, है ना, गलती से वहाँ पे छप गया है। तो जोड़ते हैं हम इसको, तो two x z minus x minus y में हमें जोड़ना है two y z minus y minus z x. तो अब हल करेंगे तो दो का गुणा पहले हो जाएगा, तो हो जाएगा two z x minus two x की घात दो माइनस टू एक्स वाई, फिर हो जाएगा धन टू वाई जेड ऋण टू वाई स्क्वायर धन टू जेड एक्स, इस तरह से प्राप्त होगा हमें। ठीक है, तो इस तरह से ये हमें प्राप्त हो जाएगा टू वाई जेड, है ना, two Y Z, two two जा फोर एक्स वाई होगा, ये टू लिखा है यहाँ पे, है ना, तो ये हो जाएगा, नहीं ये तो जेड ही लिखा हुआ है यहाँ पे, जेड एक्स। ठीक है, तो अब यहाँ पे इसको हल करेंगे हम, सॉल्व करके देखते हैं कैसे सॉल्व होगा ये। तो देखिए क्या प्राप्त होता है हमें। सबसे पहले तो देखो मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे कि जो मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है वो है क्या, एक्स जेड, है ना, एक्स जेड और जेड एक्स। हल करके देखते हैं, टू जेड एक्स और टू जेड एक्स हो जाएगा four Z X, two Y Z X है ये, टू वाई जेड एक्स होगा ये, टू वाई जेड एक्स, इस तरह से, है ना, ये एक्स वाई जेड कर दो सबसे सही, ठीक ऐसा। अब मैं आपको यहाँ पे लिख के बताता हूँ क्या प्राप्त हुआ। सबसे पहले हमें हमें यहाँ पे प्राप्त हो जाएगा ऋण दो एक्स की घात दो, ऋण दो वाई की घात दो, और फिर प्राप्त होगा ऋण चार एक्स वाई, है ना, चार एक्स वाई हो जाएंगे ना ऋण के। फिर इसके बाद में हमारे को प्राप्त होगा धन दो वाई जेड और धन दो जेड एक्स। ये आपका उत्तर हो जाने वाला है। इस तरह से हम यहाँ पे इसे हल करना है। अब हम आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए बात करते हैं अगले वाले प्रश्न की। ठीक है, अगला प्रश्न जो है हमारा वो है सी वाला। लिखा है दो पद दिए हैं, इसमें से इसको घटाना है। देखिए कैसे घटेगा अब ये, चार एल दस एन माइनस थ्री एम धन दो एल, इसमें से घटाना है। ठीक है, तो मैं घटा देता हूँ। किसको घटाना है, थ्री एल कोष्टक में एल ऋण चार एम धन पाँच एन। ठीक है, इसको नीचे करते हैं हम इसके। अब देखिए तो ये हो जाएगा, सबसे पहले तो इसका गुणा इसमें कर देंगे हम, है ना, ये एन लिखा हुआ है मैंने, तो ये हो जाएगा फोर्टी चालीस एल एन ऋण बारह एम एल धन हो जाएगा ये आठ एल की घात दो ऋण तीन एल की घात दो धन बारह एल एम, फिर हो जाएगा ऋण पंद्रह एल एन।
अब इसको हल करते हैं तो सबसे पहले चालीस एल एन के सामने लिख देते हैं, पंद्रह एल एन जो ऋण वाले हैं, पंद्रह एल एन है ना। फिर एम एल के साथ एम एल वाला लिखेंगे तो ऋण बारह एम एल से ये धन बारह एम एल कट जाएगा, और ये आठ एल की घात दो ऋण तीन एल की घात दो उसमें से घट जाएगा तो बचेगा धन पाँच एल की घात दो, यानी ये हमारे पास बचेगा कितना, चालीस में से आप पंद्रह घटा दो तो बच जाएगा पच्चीस एल एन धन पाँच एल की घात दो। तो उसको सही तरीके से लिख दीजिए, पाँच एल की घात दो धन पच्चीस एल एन, ये आपका उत्तर हो जाएगा। ठीक, सी वाला। अब डी वाले पे आते हैं हम, सी हो गया हमारा। डी वाला ये जो दो पद दिए हैं इन दो पदों को घटाना है, एक पहले से दूसरे को, तो चलिए घटाते हैं। इतनी जगह हमारे पास में दी हुई है। डी वाला प्रश्न सबसे पहले मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ, चार सी ऋण ए धन बी धन सी में से घटाना है तीन ए फिर ए धन बी धन सी ऋण टू बी ए ऋण बी धन सी। चलिए अब इसको घटाते हैं, देखिए कैसे घटेंगे ये। सबसे पहले तो ये हो जाएगा ऋण चार ए सी धन चार बी सी धन चार सी की घात दो ऋण तीन ए की घात दो ऋण तीन ए बी ऋण तीन ए सी ऋण दो ए बी धन दो बी की घात दो ऋण दो बी सी। ठीक है, अब देखिए क्या करना है हमें। ऋण चार ए सी जैसा का वैसा लिखा, और है क्या ए सी वाला वो ढूंढना है, हाँ ये है, है ना, तो ये हो जाएगा ऋण तीन ए सी, फिर धन चार बी सी और ऋण टू बी सी, धन चार बी सी ऋण टू बी सी, फिर सी की घात दो है ना, ए की घात दो बी की घात दो सी की घात दो को तो लास्ट में लिख लेंगे, फिर लिखते हैं ऋण तीन ए बी, ठीक है, ऋण दो ए बी, फिर अब जो सिंगल वाले हैं ऋण तीन ए की घात दो धन दो बी की घात दो और धन चार सी की घात दो, पूरे लिखा गए। अब हल करते हैं इनको।
तो ऋण चार और ऋण तीन आपस में जुड़ जाएंगे और बड़ी संख्या का चिन्ह यानी चार का ऋण लगेगा, सात ए सी धन और ऋण ऋण होता है और बड़ी संख्या का चिन्ह धन लगेगा, दो बी सी बचेंगे, है ना, चार में से दो घट जाएंगे तो दो बचेगा। फिर ऋण ऋण धन होता है यहाँ पे तो धन लग जाएगा, सॉरी ऋण लग जाएगा और जोड़ देंगे तो ऋण पाँच ए बी हो जाएगा ये, और फिर ऋण तीन ए की घात दो धन दो बी की घात दो धन चार सी की घात दो। इस तरह से ये हमारा जो है यहाँ पे हमें प्राप्त हो जाएगा। तो और अगर सरल भाषा में लिखना हो इसे सही क्रम में तो इस तरह से लिखेंगे, ऋण तीन ए की घात दो धन दो बी की घात दो धन चार, है ना, चार, ये टू बी की घात दो जो मैंने लिखा है ये कहाँ से लिखा है मैंने, टू बी की घात दो, ए ऋण बी धन सी ही है ना प्रश्न में, तो ए ऋण बी धन सी, हाँ ठीक है, टू बी है वो, है ना, तो बी स्क्वायर होगा वो, ऋण ऋण धन हो जाएगा, है ना, ठीक है, धन फिर चार सी की घात दो, और फिर ये आपको लिखना पड़ेगा कि ऋण आपके पास में आ जाएगा क्या, ए बी वाला कितना है, पाँच ए बी, और ये आ जाएगा धन दो बी सी और ऋण सेवन ए सी। इस तरह से ये आपका हल हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे आपको इस तरह से इसे हल करना है। एक मिनट रुकिएगा, हाँ ठीक है। अब हम इसको इस तरह से हल करने के बाद में आगे बढ़ते हैं ये अगले प्रश्न पे। ये शायद हमारा लास्ट वाला ही है। मुझे इस प्रश्न में थोड़ी सी गड़बड़ दिख रही है। अच्छा, इसको घटाना था तो पहले हमें इसको हल कर लेना चाहिए, मुझे ऐसा लगता है। एक काम करते हैं, यहाँ से जो है हम इसे आ, इस तरह से लिखते हैं जैसा ये हमारा हल आया है, ये वाला। और अब इसके बाद यहाँ पे इसको थोड़ा हल करने का प्रयास करते हैं। इसके चिन्ह जो है ना थोड़े बदल जाएंगे यहाँ से, मैं आपको वही बता रहा हूँ, इसके जो चिन्ह है यहाँ से थोड़े से बदल जाएंगे। ठीक है, अब देखिए कैसे होगा ये, ऋण चार ए सी धन चार बी सी धन चार सी की घात दो, ये हो जाएगा ऋण तीन ए की घात दो धन तीन ए बी, ये भी हो जाएगा धन तीन ए सी धन दो ए बी ऋण दो बी की घात दो और धन दो बी सी। अब देखिए, अब इसे हल करते हैं। अब क्या होगा, तो सबसे पहले तो हम सिंगल सिंगल घात वाले लिखते हैं, ऋण तीन ए की घात दो फिर बी की घात है ना, ऋण दो बी की घात दो, फिर सी वाला धन चार सी है ना, धन चार सी की घात दो, ये लिख दिया हमने। अब घटा के लिखते हैं, देखिए ये ऋण चार ए सी है और ये धन तीन ए सी है, तो ये ऋण ए सी बचेगा, ठीक है। तो इस तरह से हमें यहाँ पे इसको हल करना है, है ना। क्या बचेगा, ये ऋण धन तीन ए सी है ये, है ना, यहाँ पे, और धन तीन ए सी है तो यहाँ पे हमारे पास में एक ऋण चार ए सी है, तो ये हो जाएगा इस तरह से। यहाँ पे भी ऋण आएगा, गड़बड़ हो गई। तो जब आप इसे हल करेंगे तो ये कुछ इस तरह से आएगा, ए बी धन छः बी सी और ऋण सात ए सी, ये आपका फाइनल उत्तर होगा। तो इस तरह से आप इसे हल कर लेंगे, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है आपको ये प्रश्नावली बहुत अच्छे समझ में आई होगी। लास्ट वाले गणित में थोड़ी सी गड़बड़ हो गई थी, चिन्हों का ध्यान हम सही से नहीं रख पाए, है ना। मुझे उम्मीद है आप वो समझ गए होंगे किस तरह से उसे हल करना है। आप ज़रूर इस वीडियो के लिंक को शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों मित्रों के साथ में, ताकि वे लोग भी देख पाएँ इस वीडियो को और समझ पाएँ जानकारी को। बाकी मेरी फिर आपसे बहुत जल्द मुलाकात होगी अगली नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, और तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार।